हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे YouTube channel RJ Gyan classes में। तो ये कोटा डिवीज़न का क्वेश्चन है जो कि WEST CENTRAL RAILWAY के अंतर्गत आता है और इसका एग्ज़ाम डेट जो है छः नौ दो हज़ार इक्कीस को ये एग्ज़ाम हुई थी। तो इसमें 80 तक का आपको पार्ट थर्ड में वीडियो मिल गया है। 81 से अब चलेगा और 110 क्वेश्चन होते हैं। जैसा कि आपको मालूम है कि एलडीसी का जो डिपार्टमेंटल एग्ज़ाम होता है उसमें 110 क्वेश्चन होते हैं और टोटल क्वेश्चन जो है ऑब्जेक्टिव होते हैं। तो 81 से शुरू करेंगे और 110 तक जो है जो भी क्वेश्चन आएगा उसका विश्लेषण करते हुए उसको ख़त्म करेंगे। ठीक है, तो वीडियो में बने रहिए। चैनल पर अगर नए हैं, पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं इसी तरह के वीडियोस आपको प्रोवाइड कराता रहता हूँ और उससे संबंधित जो मटेरियल है, जो नोट्स है, वो भी आपको देता हूँ। ठीक है, तो चैनल में बने रहिए और वीडियो को कंटिन्यू देखते रहिए, क्योंकि बहुत ही ज्ञानवर्धक जो है ये आपको वीडियो होने वाला है। चलिए क्वेश्चन नंबर 81 से शुरू करते हैं। यदि आप हमारा नोट्स, हमारा मटेरियल लेना चाहते हैं तो वीडियो के लास्ट में आपको बताएंगे कैसे आपको लेना है। ठीक है, चलिए 81 शुरू करते हैं। AC, ICF, RCF coach में आपातकालीन खिड़कियां कितनी होती है? ठीक है, तो इमरजेंसी विंडो जो है आईसीएफ रहो, आरसीएफ रहो या जो एसी का कोच हो या स्लीपर का कोच हो, सभी में होते हैं और चार होते हैं। ठीक है, याद रखिएगा चार होते हैं। तो और उसका ग्लास के बारे में आपको पूछ सकता है। ग्लास जो है 5.5 एम एम या 6 एम एम का होता है। अगर एसी का कोचेज है तो उसमें जो खिड़की होती है उसका जो ग्लास का पूछेगा तो उसमें 5.5 एम एम या 6 एम एम का होता है। ठीक है, चलिए एसी के कोचेज में भी अपन इमरजेंसी विंडो होते हैं, उसका पहचान करने के लिए इसको रेड कलर से उस पर लिखा जाता है इमरजेंसी विंडो। ठीक है, तो ये भी आपसे पूछ सकता है कि किस कलर से जो है उसको लिखा जाता है और कैसे पहचानेंगे कि इमरजेंसी विंडो है। तो इस तरह से आपको याद रखिएगा, चार इसका आंसर हो जाएगा इक्यासी का ख। ये जो क्वेश्चन है इंग्लिश में मेरे पास नहीं है, इसलिए जिनको हिंदी नहीं आती है तो उनको थोड़ा प्रॉब्लम होगा। चलिए 82 देखिए, ए क्लास ओडीसी की दिन में दिन में जो है गति कितनी किलोमीटर पर घंटा होती है? तो इसकी जो गति होती है वो सेंक्शनल स्पीड होती है। ठीक है, कोई उसका नहीं है, लेकिन आपको 40 अगर ऑप्शन में देगा तो 40 इसको ले लीजिएगा, इसका 40 आंसर लीजिएगा। ठीक है, तो 82 का हो जाएगा घ। 83 देखिए, के टाइप कंपोजिट ब्रेक ब्लॉक, जो कंपोजिट ब्रेक ब्लॉक जो होते हैं वो के टाइप एल टाइप होते हैं। ठीक है, तो के टाइप का पूछेगा तो के टाइप का होता है 12 एम एम और एल टाइप का 10 एम एम होता है। ठीक है, तो यहाँ के टाइप पूछा है तो के टाइप का 12 एम एम होता है, इसका हो जाएगा घ। उसके बाद क्या है 84 देखिए, टायर डिफेक्ट गेज, जो टायर डिफेक्ट गेज है उससे क्या चेक करेंगे? ठीक है, बकल डिफेक्ट या सीबीसी या डोर तो डिफेक्ट चेक करेंगे नहीं, ये क्वेश्चन जो है बहुत ईजी है, व्हील का डिफेक्ट ही उससे चेक किया जाता है टायर डिफेक्ट गेज से। तो 84 का हो जाएगा क। 85 देखिए, कैस्टनर बोगी में बियरिंग जो प्रयुक्त होते हैं, कैस्टनर बोगी में वो कौन से बियरिंग होते हैं? तो वो होते हैं C T R B, cartridge type roller bearing होता है, तो इसको हो जाएगा घ ग। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 86 देखिए, बॉक्सन H L, बॉक्सन H L wagon जो है उसमें फीड पाइप का प्रेशर कितना होता है? तो फीड पाइप का प्रेशर जो है किसी भी वैगन में या किसी भी कोच में सिक्स के जी पर सेंटीमीटर स्क्वायर का होता है, तो इसका हो जाएगा ख। ठीक है, आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 87। वैगन में लगी एक कैसना बोगी में लगे व्हील्स के डाया में परमिसिबल अंतर। देखिए परमिसिबल जो अंतर होता है यानी कि वेरिएशन जो होता है ये कोचों में, कोच में अलग होते हैं और वैगन में अलग होते हैं, यानी कि गुड्स में अलग होते हैं। तो कोच में आपको हमने बताया था कि 0.5 और 5 और 13 तीन होते हैं, गुड्स में होते हैं 0.5, 13 और 25। 0.5 एक ही एक्सल के बीच होते हैं जो गुड्स में और वैगन में सेम होते हैं। और एक बोगी के बीच में अगर एक जो वेरिएशंस होता है वो गुड्स में होता है तेरह एम एम और ये जो कोचेज होते हैं उसमें फाइव एम एम होता है, ठीक है। और वैग पूरा कोच या वैगन का पूछ का पूछेगा तो पूरा वैगन का अगर पूछे तो ट्वेंटी फाइव एम एम होता है वेरिएशन और कोचेज में तेरह एम एम होता है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन में क्या पूछ रहा है कि बोगियों में लगे व्हील टायर परमिसिबल अंतर कितना होगा और वो क्या है, कैसना बोगी है, ठीक है। तो इसमें कितना हो जाएगा, तेरह एम एम हो जाएगा ग। चलिए 88 देखिए, E M pad, elastomeric pad जो होता है उसकी कंडेमनिंग हाइट जो है वो बयालीस एम एम होती है, ठीक है, बयालीस एम एम। उसके बाद 89 देखिए, ए क्लास ओ टी सी के दिन में गति, ये क्वेश्चन रिपीट हो गया है, ठीक है। तो रेलवे में ऐसी ऐसी गलतियां होती रहती है और इस क्वेश्चन जो बना रहे हैं, जो आपको पढ़ा रहे हैं, उसमें 111 क्वेश्चन है, 104 नंबर का क्वेश्चन दो बार आया है, ठीक है। तो वो भी आपको 110 नहीं है, 111 क्वेश्चन इसमें है। तो ऐसी कॉमन गलतियां होती रहती हैं, इसलिए आप उसको टेंशन नहीं लीजिएगा। जो भी होगा फैक्ट, जो भी उसकी कमजोरी होगी मैं आपको बताता चलूँगा। तो ये क्लास तो हमने पहले ही बना लिया है। चलिए 90 देखिए, Vestibule AC three tier which with end on generation. Vestibule का होता है डब्लू, ठीक है, एसी का होता है एसी थ्री टायर का होता है सी एन, ठीक है, टू टायर का सी डब्लू होता है। तो इसमें थ्री टायर का पूछा है, सी एन होना चाहिए, सबसे पहले डब्लू होना चाहिए, तो डब्लू चारों ऑप्शन में है, ठीक है। एसी थ्री टायर है तो एसी हो गया, ठीक है, थ्री टायर तो सी एन हो गया। तो इसमें ये देखिए ऑप्शन मिलता है, बाकी सब में नहीं मिलता है, इसका हो जाएगा ग। उसके बाद देखिए वेस्टिबुल है तो डब्लू होगा, फर्स्ट क्लास का कोड, ठीक है, डब्लू एफ सी होगा फर्स्ट क्लास, इसका है घ, तो 91 का हो जाएगा घ। चलिए 92 देखिए, Under frame mounted brake cylinder, under frame mounted brake cylinder जो है उसका फुल फॉर्म पूछ रहा है या उसका शॉर्ट फॉर्म पूछ रहा है, तो इसका क्या कौन सा है, यू एम बी सी है, ठीक है, U M B C under mounted brake cylinder, ठीक है, तो उसका हो जाएगा ग। 93 देखिए, रिसर्च डिजाइन स्टैंडर्ड ऑर्गेनाइजेशन यानी कि आर डी एस ओ के बारे में पूछ रहा है, क्या है उसका कोड, तो उसका है आर डी एस ओ, ठीक है, ख है, जिसका कि मुख्यालय लखनऊ में है, आप जानते हैं।
रेल व्हील फैक्ट्री पूछेगा, आर डब्ल्यू एफ हो गया, ठीक है, rail wheel factory. Rail India technical and economic service, इन सब का मुख्यालय कहाँ है ये भी आप संभव हो तो एकत्र करके रखें, क्योंकि एग्जाम में वो भी आ जाते हैं। तो rail India technical and economic service का कोड क्या है, आर I T E S है, ठीक है। आगे देखिए 96, पेंट्री कार जो है डब्ल्यू सी बी होता है, इसका कोड पेंट्री कार का डब्ल्यू सी बी होता है। तो कुछ कोचेज, कोचेज जो है उसका कोड भी आपको याद रखना है। तो 97 देखिए, पार्सल वान जो है कवर्ड जो होगा उसका क्या होगा, तो पार्सल वान का जो है वी पी सी होता है, वी पी एच होता है, इस तरह से कोड होता है। तो इसमें आपको वी पी सी है, ठीक है, यही आपका आंसर होगा। इसमें आपको कंफ्यूज करने के लिए पी सी भी दिया है तो उस पर आप ध्यान नहीं जाइएगा। पी वी सी भी दिया है जो कि पॉली विनाइल क्लोराइड होता है, लेकिन यह आंसर आपको नहीं है, आंसर है वी पी सी, ठीक है। 98 देखिए, ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट सिस्टम जो कि एच आर एम एस है, जो कि हर एम्प्लॉय के पास होता है, H R M S हर एम्प्लॉय का मोबाइल में होता है एच आर एम एस, तो उसका जो फुल फॉर्म है ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट सिस्टम होता है, ठीक है। एक एच आई जो H I M S H I M S आया है जो कि हॉस्पिटल में होता है, hospital H M I S, ठीक है, हॉस्पिटल मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन सिस्टम, इससे भी क्वेश्चन आपको आ सकते हैं। एक R E L H S होता है जो कि हॉस्पिटल से रिलेटेड है, आर ई, ठीक है, railway employee liberalised R E L H S, ठीक है, तो उसका भी फॉर्म आपको याद रखना है। उसके बाद देखिए 99 देखिए, वोन व्हील प्रोफाइल, जो वोन व्हील प्रोफाइल जो होता है जिसको डब्ल्यू डब्ल्यू पी कहा जाता है, और वोन व्हील प्रोफाइल जो है वो होता है आपको मिनिमम, अगर आप, आपसे पूछ सकता है क्वेश्चन, मिनिमम 22 एम एम होता है और मैक्सिमम जो है 25 एम एम होता है, ठीक है, डब्ल्यू डब्ल्यू पी जिसको कहा जाता है। उसके बाद 100 देखिए, एक्सीडेंट एंड टूल वान या रिलीफ वान का कोड बताना है, ठीक है, एक्सीडेंट टूल वान और रिलीफ वान जो है तो ए आर टी होता है, ए आर एम वी भी होता है, S P A R T भी होता है, ठीक है, self propelled accident relief train, ठीक है, ए आर एम ई भी होता है, accident relief medical equipment van, या S P A R M भी होता है, self propelled accident relief medical van, ठीक है। तो इसमें ए आर टी होना चाहिए, ठीक है, मेरे ख्याल से इसमें ए मिसिंग है, ए आर टी होगा, ठीक है, इसका घ आंसर हो जाएगा, ठीक है। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 101, बिहार राज्य किस क्षेत्र में आता है जो तीन रीजन में बांटे गए हैं राजभाषा के नियम के अनुसार, तो क ख ग आते हैं। तो हमने आपको सारा राज्य के बारे में जो है हमने आपको राजभाषा का जो दिया है नोट्स दिया है उसमें आपको दिया हुआ है कि कौन से राज्य किस क्षेत्र में आते हैं, ठीक है। जितने भी आपके डिपार्टमेंटल एग्जाम के क्वेश्चन आपके एग्जाम में आते हैं वो सारे क्वेश्चन के नोट्स हम आपको प्रोवाइड कराते रहते हैं, अप टू डेट करते भी रहते हैं, आपके प्रॉब्लम को भी सॉल्व करते रहते हैं। तो आप इसको ध्यान से पढ़िएगा इन सभी चीज़ों को, तो देखिए इसमें क क्षेत्र में आता है, जो भी हिंदी भाषी क्षेत्र हैं वो क क्षेत्र में आते हैं। जो थोड़ा हिंदी भी बोलते हैं और उनका अपना भी भाषा है वो लोग ख क्षेत्र में आते हैं। और जो हाँ नन हिंदी बिल्कुल, जैसे साउथ का जो रीजन है वो हमेशा नन हिंदी ही होता है और ग क्षेत्र में आता है, ठीक है। तो क बिहार क क्षेत्र में आता है, क हो जाएगा। 102 का देखिए, संविधान सभा ने हिंदी को राजभाषा के रूप में कब स्वीकार किया? संविधान सभा ने हिंदी को राजभाषा 14 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को स्वीकार किया, तो 102 का हो जाएगा क, ठीक है। उसके बाद देखिए 103, हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? हिंदी दिवस 14 सितंबर को मनाया जाता है, ठीक है, इसका हो जाएगा ग। 104 देखिए, राष्ट्रपति द्वारा हिंदी में पहला आदेश कब जारी किया गया? राष्ट्रपति द्वारा हिंदी में आदेश जारी किया, लेकिन कब किया गया? ये आपको होता है 27 मई उन्नीस सौ बावन का है, ठीक है, तो इसका ख हो जाएगा। 104 देखिए, हिंदी के उपयोग के पुनर् दो बार 104 आया है, ठीक है, ये 111 क्वेश्चन हो गया इसमें। हिंदी के उपयोग के पुनरीक्षण के लिए संसदीय राजभाषा समिति की कुल कितनी उप समितियां हैं? ठीक है, तो इसमें तीन उप समितियां हैं, ठीक है, इसमें ग लगाई क लगाइएगा। 105 देखिए, संविधान की आठवीं अनुसूची में कुल कितनी भाषाएं हैं? तो 22 भाषाएं हैं। कौन कौन सी हैं ये भी आप याद रख लीजिएगा। तो इसमें यही ऐसा भी पूछ सकता है कौन सी ऐसी भाषा है संविधान की आठवीं अनुसूची में जो विदेशी भाषा है, तो उसमें नेपाली लगाइएगा। इस तरह से आप भाषा से संबंधित जो भी आपको ज्ञान मिलता है उसको एकत्र करते रहिए, कहीं से भी क्वेश्चन आ जाते हैं। एक सौ छः देखिए, राजभाषा के संबंध में बनाई गई समिति में राज्यसभा के कितने सदस्य होते हैं? तो राजभाषा समिति के संबंध में जो बनाया गया है उसमें राज्यसभा से दस होते हैं और लोकसभा से बीस होते हैं और कुल तीस होते हैं, ठीक है। तो राज्यसभा इसमें पूछा है राज्यसभा से, तो इसमें हो जाएगा दस, ठीक है। इसमें बनाई गई समिति में कितने सदस्य कुल पूछा है तो कुल हो जाएगा तीस। ये राजभाषा के संबंध में बनाई गई समिति में लोकसभा के पूछा है तो बीस हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद देखिए एक सौ नौ, क क्षेत्र क में स्थित केंद्र सरकार के कार्यालय और, और क्षेत्र ख या ग में स्थित केंद्र सरकार के कार्यालयों के बीच यदि पत्र का आदान प्रदान होगा तो कौन सी भाषा में होगा, ठीक है। तो हिंदी तो ज़रूर होगा लेकिन उसमें अंग्रेजी भी हो सकता है, तो हिंदी एवं अंग्रेजी दोनों इसमें लिख, इसका आंसर होगा ग। उसके बाद 110 लास्ट क्वेश्चन देखिए, संसद के किसी सदन या सदनों के समक्ष रखे गए प्रशासनिक या अन्य प्रतिवेदन और राजकीय कागज पत्रों के लिए किस भाषा का प्रयोग किया जाएगा? वो भी हिंदी तो ज़रूर होगा लेकिन अंग्रेजी भी हो सकता है, तो ग हो जाएगा, ठीक है। इस तरह से 110 क्वेश्चन आपको हो गया है। यदि हमारा नोट्स, हमारा जो मटेरियल है वो लेना चाहते हैं और अच्छी तरह से जेई की तैयारी करना चाहते हैं तो निश्चित रूप से आप सफल होइएगा। इतना हम आपको पढ़ाएंगे और इतना नोट्स देंगे और इतनी तरह से आपको प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन इतना मेरे पास जो है आपके लिए है, जो हाल ही में कहीं भी एग्ज़ाम होते हैं तो क्वेश्चन जो है हमारे स्टूडेंट बहुत जगह हैं, एक एक जगह का क्वेश्चन जो है कई कई लोग भेज देते हैं। तो पहले पूछ लीजिएगा, यदि आप कोई क्वेश्चन भेजना चाहते हैं तो पहले पूछ लीजिएगा। इस तरह से प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन भी हम आपको हर संडे संडे टेस्ट लेके तैयारी कराते हैं। तो इन सब के लिए अगर जुड़ना चाहते हैं तो हमारा व्हाट्सअप नंबर है eight one two one three nine zero nine one six, ठीक है। इस व्हाट्सअप के थ्रू हमसे जुड़ सकते हैं और आपकी सफलता के लिए हम अब प्रयास करते रहते हैं, इसलिए हमसे जुड़ सकते हैं। और इसके लिए आपको यदि जुड़ेंगे, सब मटेरियल लेंगे, टेस्ट भी देंगे, इसके लिए आपको दो हज़ार अभी का रेट है, दो हज़ार आपको अभी पे करना पड़ेगा। पहले पे करना होगा, बाद में आपको जोड़ा जाएगा। तो ये फ्री बिल्कुल नहीं है और इसमें कोई भी प्रकार के डिस्काउंट वगैरह नहीं होता है, क्योंकि स्टूडेंट सभी जो है मेरे लिए बराबर हैं, किसी से कम किसी से ज़्यादा लेने का काम नहीं करते हैं। तो चलिए जुड़िए और देखते रहिए आगे का वीडियो, कुछ ना कुछ आपके लिए फिर स्पेशल लेके आएंगे। तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।